हेलो फ्रेंड्स यू आल और वाचिंग केसी एसे स्यू इंटर्टेंड्मेंट आज मैं आप लोगों को एसीय की सबसे बड़ी जो केव है कचार गड़ केव कचार गड़ गुफा घुमाने ले जा रहा हूं देखिए कितना खूब सुर्ब दिखाई दे रहा है ऐसा लग रहा प्राक्रति में स्वर्ग उतराया हो सर्वत्र हरा भरा प्राक्रतिक सौंधर समेटी हुए कितना नेचरल मजरी नहीं हटती सब्दे नहीं मिलते क्या कहें रोड रोड चल रहे हैं देखिए कितना खूब सा दिखाई दे रहा है हम पहुंसते पहुंसते हो रहे हैं कचार गड़ गुफा की पहाड़ियां दिखाई देने लगी है मैं आप लोगों से निवेदन करूँगा कि ये नक क्योंकि ये डेन्स फारेस्ट है यहां जंगली जानवर रहते हैं जैसी आप गुफा तक पहुंचोगे वैसे ही जानवरों की खुजबू कहीं या बद्धू कहीं आने लगेगी अपन पहुंच चुके हैं देखिए अपने आपने कित्ती भवयता समेटे हुए कुपारी लिंगो उनका इस्थान है साल में एक बार यहां पूजा होती है तो संसार के कोने कोने से यहां पर लोग आते हैं भारत वर्स के कोने कोने से ही नहीं विदियो से भी लोग आते हैं बहुत जादा भीड रहती है बहुत बड़ी आत्रा बहुत बड़ा मेला होता है यहाँ पर इनका जो देवी देवता है फारी कुपारी लिंगो उनका फूजन होता है यह बहुत ही विसाल का है बहुत ही हुज एसिया की सबसे बड़ी गूफा है जिसका दर्सन करके हर कोई अपने आपको धन्यों समझता है देखे नजर नहीं हटती कितना अजबुदन जा रहा है सबतर फरावरा है आपको एक बात की और जानकारी दूँगा बहुत कम लोग जानते हैं कि इस कहार गढ़ में चोटासा जहरो भी है रास्ता जरा कठीन है वहां लोग छलता हूँ छोटा सब 255 में कर रहा हूं क्योंड में और यातरा पर मेले ठेले पर क्रूप आई olarak आप लोग उसे रिक्वेस्ट है कि ज्यादा संक्या में सब्क्राइब कर दीजिए, लाइक करें, कमेंड करें, सेर करें, ताकि मैं एक से बड़कर एक वीडियो आप लोग के सिवा में लेकर आता रहूं थैंक यू वेरी मुच पर वाचिंग वाचिंग वीडियो थैंक्स लॉट क्या बात है अगें थैंक्स